नीट एप्लिकेशन Phase 2 के रेजिस्टेशन फॉरूम के लिए लिंक दुबारा से एक्टिव होने से काफी स्टुडेंट को ये डाउट हो गया है कि क्या सभी स्टुडेंट को ये फॉरूम दुबारा भरना है, रेजिस्टेशन दुबारा करना है, तो इस विशेपर मैंने और फेज टू में correction करना है वो कर सकते हैं इसके लिए तो अगर आपने फेज वन में जो ये चार कोलम दिये गए हैं इनमें कोई mistake की है तो उसमें आप correction कर सकते हैं दुबारा से और अगर आपने फेज टू के अंदर कोई problem आपकी mistakes हो गई है फेज टू में तो उसको भी अभी दुबारा से correct कर सकते हैं तो NTA ने ये मोका दिया है आपको अगर आपके phase 2 में भी कोई problem हो गई है mistake हो गई है तो आप उसको भी correct कर सकते हैं उसमें भी आप correction कर सकते हैं तो ये बिल्कुल clear हो चुका है क्योंकि काफी सारे student EC doubts में थे मेरे को phone भी किया था comments से भी किया था तो मैंने एक बार सोचा NTA से इसके बारे में बादसीत कर ली जाए कि क्या सभी candidate को ये form दुबारा फिल करना है क्या जो link active दिखा रहा है तो ये जिन candidate ने अलड़ी कर रहा है phase 2 का registration तो उनको दुबारा से करने की जौरत नहीं है वो right side में अपना शोरी left side में application view में check करके देख लिए 10th की 11th की 12th की detail आ रही है कि अगर detail आ रही है तो उनका successfully submit हो चुका है कोई problem नहीं है यानि कि इसमें phase 1 और phase 2 का ये correction form है तो इसमें आप correction कर सकते हैं तो और कोई इसके बारे में update मिलेगी तो आपसे जरूर share करेंगे मिलेंगे नई update के साथ में तब ग्रूरप्चर कोई डिए एस दो खगलेंगे थे भंगा है करेंगे मिलेंगे मिलेंगे को अना फर्वं